नमस्ते दोस्तों आप सबीका स्वागत है DTS TV में दोस्तों आज हम जानते हैं GPS क्या है और कैसे काम करता है इसके बारे में दोस्तों आपने तो अपने स्मार्ट फोर में GPS का खुब यूज किया होगा कभी location चेक करने के लिए या फिर किसी को अपना location भेजने के लिए इस वीडियो में मिलने वाले हैं दोस्तों GPS का मिनिंग होता है Global Positioning System और Technology का अविशकार American Defense Department ने 1960 में किया था इस समय इसका अपयोग सिब American Defense ही यूज किया करता था जिसे आगे चलकर 27 एपरिल 1995 में सब के अपयोग के लिए मन्जूर किया गया और तभी से GPS ने पूरी तरह से काम करना शुरू कर दिया इस Technology का उपयोग बहुती बड़े पैमाने पर किया जाता है जैसे कि मैं आप बनाना, location track करना और navigation के लिए इसके अलावा आजकल ए Technology का उपयोग Smartphone में अनिवार्यों हो गया है जिससे आप अपनी location पता कर सकते हैं और किसी को भी अपने जेगे का location भेज सकते हैं अपनी जेगे का distance पता कर सकते हैं दोस्तो GPS, aircraft, bus, train जैसी transportation service में भी बहुत उपयोगी होता है इस सिस्टम से distance के साथ-साथ आपको ऊचाई भी accurate तरीके से पता कर सकते हैं दोस्तो आईए जानते हैं GPS कैसा काम करता है GPS satellite की मदद से काम करता है जिसके लिए अमेरिका ने पचास से भी ज़्यादा GPS satellite launch किये है इसमें से 33 satellite कई orbit में गुमते रहते है जो सारे GPS के लिए dedicated है वह satellite 24 hours पूती पर signal भेजते रहते है और इन signal को रिशु करने के लिए एक GPS receiver की ज़रत पड़ती है GPS receiver location का अनुमान पूती के उपर गुमने वाले GPS satellite के GPS satellite के समूँ के द्वारा आने वाले signal के आधार पर करता है हर एक satellite 24 hours signal भेजता रहता है receiver इनी signal का time और इस satellite का distance भी रिशु करता है receiver बहतर परिणाम के लिए चार satellite का प्योप करता है जिससे यूजर की dimensional position, latitude, longitude, attitude line यानि की अक्षांश रिशांश और उन्नतांश का पता चलता है एक बार GPS सिस्टम को GPS device का location पता चलने के बाद वह device की अन्य जानकारी भी find करता है जैसे की उसकी speed, track, trip, दूरी, जगे की दूरी, सूरे उगने और डूबने का time तो दोस्तों आईए जानते है GPS का उप्योग क्या है GPS का उप्योग बहुत सारी जगह पर किया जाता है जैसे की vehicle navigation, photography, mobile phone, flight tracking, geotagging, geofacing, distance relief, emergency services जैसे जगह पर GPS का उप्योग किया जाता है लेकिन सबसे ज़्यादा GPS का उप्योग तो स्मार्ट फेन यूजरी करते है दोस्तों mobile phone में दो टाइप के GPS यूज किये जाते है पहला है यह GPS और दूसरा है यह GPS दोस्तों एग GPS क्या है यह फ़हले हम जानते है इस तरह के GPS का उप्योग GPS अधारी पोजिशनिंग सिस्टम के शुरू होने की प्रोसेस में स्पीड बढाने के लिए किया जाता है जब सिगनल लो होते है तब एग GPS पोजिशन को लॉक करके करने में रीचेवर की मदद करता है ऐसे करने के लिए मोबाइल फोन में नेटवर्क की ज़रूत पड़ती है क्योंकि एग GPS असिस्टन सर्वर का उप्योग करने के लॉक प्रोसेस को पूरा करता है दोस्तो यह एक वेब बेस्ट इंटरनेट सर्वर है जो की पहले से ही सैटलेट की पूरी जानकारी स्टोर रखता है दोस्तो आईए जानते है यस GPS क्या है यस GPS सैमल्टीनियस GPS है यस GPS से मोबाइल फोन को GPS और 22 देटा एक ही टाइम पर मिलते है नेटवर्क केरियर के लिए सैटलेट आधरित रिपोर्टिंग को इंप्रूग करने के लिए यह तरीका एडप्ट किया जाता है इससे ही नेटवर्क प्रोवाइडर लोकेशन बेस्ट सर्विस प्रोवाइडर का पता लगाता है तो दोस्तो यह थी GPS की जानकारी दोस्तो अगले वीडियो में ऐसे ही कुछ नई जानकारी के साथ मैं आऊंगा तब तक के लिए वेट कीजिए दोस्तो अगर से आपको मेरा चैनल पसंद आता है तो प्लीज लाइक कीजिए अपने दोस्तो का शेर कीजिए और मेरा चैनल से स्क्राइब करना ना भूलिए धन्यवाद दोस्तो